सब्सक्राइब कीजिए द परफेक्ट क्लासेस चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
स्टूडेंट्स, आपके अपने चैनल द परफेक्ट क्लासेस में आप सभी का स्वागत है। Directorate of education GNCT of Delhi की वर्कशीट नंबर फाइव डिस्कस कर रहे हैं बच्चों। क्लास एट्थ की वर्कशीट है, सब्जेक्ट साइंस है इसका, ठीक है। 3 अगस्त 2021 की वर्कशीट है। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियोस मिलती रहें ताकि आप तक, ठीक है। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कर देना। तो स्टार्ट करते हैं। टॉपिक है बच्चों माइक्रो ऑर्गेनिज्म, सूक्ष्म जीव। पढ़ते हैं। One day in class teacher ask students to make a list of food item they love to eat. एक दिन कक्षा में टीचर ने बच्चों से अपनी मनपसंद खाने की चीज़ों की लिस्ट बनाने के लिए कहा, सूची बनाने के लिए कहा। Write down, sorry, Rani wrote idli, dosa, chole bhature, curd, dhokla, cheese sandwich and chocolates. Rani ने अपनी मनपसंद चीज़ें लिख दी। कौन कौन सी? इडली, डोसा, छोले भटूरे, दही, ढोकला, चीज़, पनीर, पनीर सैंडविच जो होता है और चॉकलेट्स, ये सब लिख दिया। When the teacher looked at her list, जब टीचर ने उसकी लिस्ट को देखा, she smiled, वह मुस्कुराई एंड सेड, बोली, it seems you like all the products made with the help of micro organism. इसे देखकर ऐसा लगता है कि तुम्हें सभी सूक्ष्म जीव की मदद से बनी हुई चीज़ें पसंद हैं। Rani couldn't resist herself and asked what are micro organism. Rani खुद को नहीं रोक पाई और उसने पूछ लिया कि ये सूक्ष्म जीव क्या हैं। Micro organisms are very tiny living organism. Micro organism सूक्ष्म जीव हैं बच्चों, वो बहुत छोटे जीव होते हैं। They are so small that we need a microscope to see them. हम उन्हें देख नहीं सकते अपनी आंखों से, वो इतने छोटे होते हैं, इसलिए उन्हें देखने के लिए हमें माइक्रोस्कोप की ज़रूरत होती है। That's why they are called microbes और माइक्रो ऑर्गेनिज्म, इसलिए उन्हें सूक्ष्म जीव कहा जाता है और उन्हें हम माइक्रोब्स भी बोल सकते हैं। द टीचर रिप्लाई, टीचर ने उत्तर दे दिया पिंकी को। Pinky still had doubts in her mind. Pinky के माइंड में अभी भी डाउट्स थे, संदेह थे कुछ। She asked again, उसने दोबारा से पूछा, और all the food products in my list made up of one micro organism only? क्या मेरी लिस्ट में सभी जो प्रोडक्ट्स हैं वो केवल एक ही माइक्रो ऑर्गेनिज्म के हैं, एक ही सूक्ष्म जीव से बने हुए हैं? The teacher smiled and said, teacher ने स्माइल किया, टीचर मुस्कुराई और बोली, no, there are various types of micro organism around us. नहीं, हमारे चारों ओर अलग अलग प्रकार के सूक्ष्म जीव पाए जाते हैं। They are of four types, वो चार प्रकार के हैं, bacteria, fungi, protozoa and algae.
बैक्टीरिया मीन्स विषाणु, फंगी, तो फंगी होती है प्रोटोजोआ, ठीक है, फंगी को कवक भी कहते हैं, एल्गी शैवाल। ओके स्टूडेंट्स, तो ये टाइप्स बताए हुए हैं, टाइप्स ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिज्म। यहाँ पर सूक्ष्मदर्शी की सहायता से ये दिखाए हुए भी, भी हैं, ये जीवाणु होते हैं, ठीक है, बैक्टीरिया है, ये प्रोटोजोआ की पिक है और ये है फंगी की जो कवक होती है और ये एल्गी जो शैवाल होती है। तो ये चारों पिक्स दिखाई हुई है आपको और इसमें बताया हुआ भी है viruses are also microscopic but are different from other micro organism. अब इसमें वायरस के बारे में बताया कि विषाणु जो होते हैं वो भी सूक्ष्म जीव होते हैं, बहुत छोटे होते हैं, लेकिन माइक्रो ऑर्गेनिज्म से सूक्ष्म जीवों से ये थोड़े अलग होते हैं, मतलब ये छोटे होते हैं बहुत, ये भी हमें दिखाई नहीं देते जो वायरस होता है, विषाणु जो होता है, लेकिन ये अन्य सूक्ष्म जीवों से अलग होते हैं। COVID nineteen is a type of virus responsible for corona nowadays. तो ये एक वायरस है, ये कौन सा? कोविड नाइन्टीन, ये भी एक वायरस का प्रकार है जो आजकल चल रही बीमारी कोरोना के लिए रिस्पॉन्सिबल है, इसकी वजह से ही कोरोना बीमारी फैली हुई है। तो बच्चों चेक योर सेल्फ, हमें अपनी नॉलेज चेक करनी है और यहाँ पे हमें आंसर देने हैं, ठीक है। What are micro organism, name the different types of micro organism. हमें बताना है कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म क्या है और उसके अलग-अलग प्रकार के नाम भी बताने हैं हमें। तो हम यहीं से बता देंगे बच्चों, वर्कशीट में ही दिए हुए हैं हमें, वर्कशीट में हम निशान लगा लेंगे, यहाँ से आप लिख लेना माइक्रो ऑर्गेनिज्म, यहाँ से answer one, are very teeny living organism, ये बहुत छोटे जीव होते हैं, they are so small that we need a microscope to see them, that's why they are called microbes और माइक्रो ऑर्गेनिज्म। आप यहाँ तक लिख लेना। ओके स्टूडेंट, वन, और इसके बाद आप ये भी लिख देना they are of four types, bacteria, fungi, protozoa, algae. यहाँ तक आप ये मिलाकर लिख देना आंसर नंबर वन में। क्वेश्चन नंबर टू में हमसे पूछा हुआ है बच्चों, write any two examples of food products. हमें टू एग्जाम्पल्स बताने फूड, फूड प्रोडक्ट्स के, ठीक है, that are obtained with the help of microbes, जो सूक्ष्म जीव की सहायता से बने होते हैं। तो हमने आंसर नंबर टू में आंसर दे दिया कर्ड एंड चीज़, दही और पनीर, ये बने होते हैं सूक्ष्म जीव की सहायता से। थर्ड है find out and circle the various types of micro organism in this word grid. ये वर्ड ग्रिड दिया हुआ है हमें यहाँ पर, ठीक है, एरो से दिखाया हुआ है हमें। हमें इसमें पता लगाने हैं जो टाइप्स हैं वो कहाँ पर हैं इसमें माइक्रो ऑर्गेनिज्म के, तो हम उसे सर्कल कर देंगे बच्चों, क्योंकि हमें इसी में मिल जाएंगे वो, जहाँ जहाँ मिलते जाएंगे हम सर्कल कर देंगे। देखिए सबसे ऊपर तो हमें यहाँ फंगी दिख रहा है, ठीक है, फंगी पे हमने टिक कर दिया। अब यहाँ पर हमें एल्गे दिख रहा है, इसे हम सर्कल कर देंगे। और नेक्स्ट कौन सा है और कहाँ पर है इसमें? एक हमें इसमें बैक्टीरिया ढूंढना है। बैक्टीरिया देखिए ये रहा, बैक्टीरिया पे टिक कर देंगे। एक हमें इसमें कौन सा ढूंढना है, एक हमें इसमें, हाँ तो स्टूडेंट्स ये फंगी हो गया, एल्गे, बैक्टीरिया। अब हमें ढूंढना है प्रोटोजोआ। तो देखिए यहाँ से ये हो गया प्रोटोजोआ। ओके, अब ये चारों नेम हो गए, हमने सर्कल कर दिए। क्वेश्चन नंबर फोर है, write the name of foods that you like the most and make you feel happy. आपको फूड्स के नेम लिखने हैं, जो भी फूड आपको पसंद है और जिसे खाकर आपको खुशी मिलती है, ठीक है। तो हम उनके नाम लिख देंगे। मैंने लिख दिया बच्चों आंसर नंबर फोर में शाही पनीर एंड मलाई कोफ्ता, क्योंकि मुझे ये दोनों ही बहुत पसंद है, शाही पनीर मलाई कोफ्ता। आप इनकी जगह वो लिख सकते हैं जो आपको पसंद है। ओके स्टूडेंट, तो ये आपकी वर्कशीट कंप्लीट हो गई। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.